हेलो एमरिवन तो आईए शुरू करते हैं आज का टॉपिक है कैंसलेशन यानि अंश और हर के रूप में जो फ्रेक्शन होते हैं भिन होती हैं उनको कैसे काटना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सब इसे एक रिक्वेस्ट है कि जिन्हों ने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके तो आईए शुरू करते हैं सबसे पहले हम पहला सम देखते हैं तो जैसे आईए पहले हम एक नंबर दो बटा तीन लेते हैं छे लेते हैं तो इसको हमने सबसे पहले देखना है ये दो के टेबल पर आ रहा है तो दो पर हम इनको भाग करेंगे दो एकम दो और छे को भाग करेंगे तो तीन दूनी छे तो यह हमारे पास एक वटा तीन भाग करके दो पर आ गया है आईए अब एक और सम करते हैं और इस तरह हम ये ये पहला सम है और ये दूसरे सम की हम statement देखते हैं ये हमारे पस दिया हुआ है 4 वटा 12 तो अब इनको हम देखें अगर तो ये 2 के टेयबल पर जा रहा है और 4 के टेयबल पर जा रहा है तो पहले हम इनको 2 के टेयबल पर divide करेंगे two तू जा four और टू सिक्स जा ट्वैलव तो अब ये दो बटा छे हैं जो दुवारा से दो के टेबल में आ रहे हैं तो इनको एक पर फिर दो के टेबल पर डिवाइड करेंगे दो एकम दो तीन दूनी छे तो ये हमारे पास एक बटा तीन आ गया है तो इस तरह से इस सम को हमने करना है अब हम तीसरा सम लेते हैं जो हमें छे बटा अठारा दिया हुआ है अगर इसको हम देखें तो ये दो के टेबल पर जा रहा है तीन दूनी छे और अठारा में दो के टेबल पर जा रहा है तो दो पर इसको डिवाइड करेंगे तो ये जो आ गया है यह अब 3 के टेबल पर दोनों 3 के टेबल में आ रही है तो पहले हम 3 को लेंगे 3 1 जा 3 और 3 3 जा 9 तो यह अब हमारे पास 1 बाई 3 आ गया जो किसी टेबल में नहीं जा रहे है एक साथ तो अब इसके बाद हम 4th example देखते हैं इसमें हम लेते हैं यह जो है 15 वटा 18 तो अब ये जो दोनो नमबर है 2 पर नहीं जा रही तो ये 3 पर जा रही है तो दोनो नमबर को पहले 15 को 3 पर डिवाइड करेंगे तो 5 आ जाएगा और 18 को करेंगे तो 6 3 जा 18 होता है तो हम 18 को कैंसल करके हम यहाँ पर 6 लगा देंगे अब 5 by 6 अपने अपने टेबल पर जा रहा है तो इसलिए यह आगे कैंसल नहीं होगा तो आएए अब हम इसके बाद एक थोड़ी बड़ी एक्जामपल लेकर समझते हैं जैसे यहाँ पर 18 by 24 लिया है तो 18 और 24 जो है ये 2 के टेबल पर आ रहे हैं दिवाइड हो रहे हैं तो पहले हम 18 और 24 को 2 के टेबल पर डिवाइड करेंगे ऐसा नहीं है ये 6 के टेबल में जा रहे हैं हम इनको सीधा 6 के टेबल पर भी डिवाइड कर सकते हैं तो पहले हम 24 को 2 पर डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास डिवाइड करके जो है 24 को करेंगे तो 2 तू जा 4 ये 12 हमारे पास आ जाएगा तो यानि 24 को अगर कैंसल करेंगे तो यहाँ पर हम 12 लगा देंगे और 2 का table पढ़ेंगे तो 2 9 जा 18 तो यहां पर 9 आ जाएगा अब 9 और जो 12 है यह 2 के table पर नहीं यह दोनो 3 के table पर divide हो रही है तो 3 3 जा 9 और 12 को cancel करेंगे तो यह 4 आ जाएगा तो हमारे पास 3 by 4 इसका answer आ जाएगा तो आएए एक और example देखते हैं तांकि आपको थोड़ा सा यह concept थोड़ा और clear हो जाए तो यह जहां पर मैं एक और इससे थोड़ी सी बड़ी 16 upon 24 फिर से ले लिया है तो अब 24 2 पर जा रहा है और 16 भी तो 16 को अगर हम देखें तो यह 8 2 जा 16 और 24 को जो हमने divide किया है तो यह यहां पर 12 आ रहा है तो 24 को हम cancel करके यहां पर 12 लिख देंगी अब 8 और 12 टू के टेबल पर फिर से आ रही है तो 8 को पहले divide करेंगे टू टू जा 2 फोर जा 8 और टू 6 जा 12 अब 4 और जो 6 है इनको अगर देखें हम तो यह 2 के टेबल पर फिर से आ रही है तो एक बार फिर हम इनको 2 के टेबल पर cancel करेंगे 4 को cancel करेंगे तो 2 टू जा 4 और 6 को करेंगे तो 3 टू जा 6 तो यह 2 बाई 3 हमारे पास इसका answer आ गया है तो आईए अब हम एक और थोड़ा बड़ा सम देखते हैं तो इस साम में यह जो once place पर दोनों में 0 है तो सबसे पहले हमने क्या करना है इस 0 को cancel करना है 150 और यह जो नीचे है 250 तो सबसे पहले हम जो 0 को cancel करेंगे अब 15 और जो 20 है इनको देखेंगे तो यह 3 के table पर नहीं आ रहा ना 2 पर या 5 के table पर आ रहा है तो अब यह दोनों को हम 5 पर एक बार फिर cancel करेंगे 5 3 जा 15 होता है और अगर 20 को देखे तो 5 4 जा 20 तो यह हमारे पास 3 by 4 इसका answer आ गया है अब एक और 18 एक्जामपल लेते हैं इसमें हम देखते हैं यह जो 8 एक्जामपल है इसमें भी एक एक्जामपल ऐसा ही और लेते हैं तांकि आपको जो काट में सम है वो और थोड़े से क्लियर हो जाएं तो देखिए यह यहाँ पर मैंने 45 450 अपान 600 लिया है तो इनको cancel करेंगे तो पहले की तरह 0 के साथ हम पहले 0 को cancel कर देंगे तो इसके बाद हम 45 और 60 को देखेंगे यह कौन से टेबल पर जा रहा है तो 0 मैंने cancel कर दी है अब यह जो दोनों हैं 3 पर डिवाइड हो रहे हैं अगर आप देखो तो तो पहले हम 45 को 3 पर डिवाइड करेंगे वैसे ही अगर देखें तो 15 के टेबल पर भी डिवाइड हो रहे हैं तो सीधा भी कर सकते हैं पर हम छोटे से शुरू करेंगे टेबल से तो 3 पर यह डिवाइड करके हमारे पास 45 को 15 आ गया है तो यहाँ पर हम 45 को cancel करके 15 लिख देंगे और 16 को देखें तो यह सीधा ही है इसको भी डिवाइड कर लेते हैं चलो 6 जो है 3 2 जा 6 तो यहाँ पर जो 0 है इसको अब हम नीचे उतारेंगे तो 3 0 जा 0 तो यह हमारे पास 20 आ गया 60 को cancel करके और अब हम अगर इनको दवारा देखें तो यह 5 के टेबल पर जा रहा है तो इनको 5 के टेबल पर फिर से cancel कर देंगे 5 3 जा 15 तो आपने एक ध्यान रखना है कि छोटे टेबल से शुरू करके बड़े की और जाना है 4 5 जा 20 तो यह हमारा 3 बाइ 4 इसका answer आ गया है तो आईए प्यारे बच्चो एक और example देखते हैं 9th sum हम लेते हैं तो इसमें हमारे पास 660 upon 990 है तो पहले हम 0 को cancel कर देंगे अब यह जो दोनों है 3 के टेबल पर divide हो रहे हैं तो 2 2 जा 6 तो 3 जा 6 और जो 99 को करेंगे तो 3 3 जा 9 और 3 3 जा 9 अब यह दोनों 11 के टेबल पर आ रहे हैं तो हम इनको 11 के टेबल पर cancel करेंगे जो 22 है इसको देखते हैं पहले 11 2 जा 22 और 11 3 जा 33 तो यह 2 by 3 हमारे पास इसका answer आ गया है तो अब हम एक और next 10th sum लेते हैं इसमें हमारे पास एक थोड़ा सा ऐसा ही example लेते हैं जैसे यह जो 12 by 75 लिया है यह बिलकुल असान है यह 3 के टेबल पर दोनों जा रहे हैं तो 4 3 जा 12 और 75 को हम 3 पर divide करेंगे तो 3 2 जा 6 और 1 और 5 तो यह 3 5 जा 15 तो 75 को cancel करके हमारे पास 25 आ गया है तो अब यह 4 और 25 किसी एक टेबल पर नहीं जा रहे हैं तो इनको हम ऐसे ही यहां पर लिख देंगे तो प्यारे बच्चो इस तरह से आपने यह जो सम है करने है और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक करना है शेयर करना है और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना है और ये एक बैल आइकन का बटन भी जरूर दबा देना है तांकि आपको मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यावा तांकि यू वरी मुच